अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं अपने किचन में मज़ेदार मटर पुलाव बनाने जा रही हूँ, जो सर्दियों में बहुत पसंद किए जाते हैं। तो उसके लिए जो जो चीज़ें मुझे चाहिए वो ये हैं। यहाँ मैंने दो ग्लास चावल लिए हैं, जिन्हें मैंने आधे घंटे से भिगो दिया हुआ है। एक अदद प्याज यहाँ मैंने स्लाइसिस में काट ली हुई है। पाँच से छः खाने के चम्मच यहाँ मैंने ऑयल लिए है इसको बनाने के लिए। एक अदद टमाटर बड़े साइज़ का, उसे भी मैंने स्लाइसिस में काट लिया है। आधा किलो यहाँ पे मैंने मटर लिए हैं, उन्हें मैंने धो के रख लिया हुआ है। एक चाय का चम्मच पिसी सुर्ख मिर्च, एक चाय का चम्मच गरम मसाला, एक खाने का चम्मच धनिया पाउडर, दो अदद मैंने यहाँ सब्ज मिर्चें काट ली हैं, एक खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक खाने का चम्मच नमक, दो मैंने यहाँ कड़ी पत्ता लिए हैं और साबुत गरम मसाले में मैंने एक चाय का चम्मच ज़ीरा लिया है साबुत, दस अदद मैंने काली मिर्चों के दाने लिए हैं, तीन अदद मैंने बड़ी बड़ी इलायची ली है, दो अदद मैंने दालचीनी की स्टिक्स ली है और चार अदद यहाँ मैंने लौंग लिए हैं। तो आए व्यूअर्स, जब हम मटर पुलाव को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक देगची ली है, उसमें मैं ऑयल शामिल करूँगी। ऑयल को हम थोड़ा सा गर्म करेंगे। तो व्यूअर्स, ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें प्याज शामिल करूँगी। हम प्याज को लाइट ब्राउन करेंगे। मुझे मटर पुलाव का कलर हल्का पसंद है। आप प्याज को, अगर आप डार्क कलर पसंद करते हैं थोड़ा सा चावलों का, तो आप प्याज को थोड़ा डार्क ब्राउन कर लें। मैं इसको लाइट ब्राउन करूँगी। प्याज लाइट ब्राउन हो गया है। अब मैं इसमें पानी का हल्का सा छींटा लगाऊंगी। पानी का छींटा लगाने से ये होता है कि प्याज का रंग निकल आता है। आप जितना प्याज का कलर निकालना चाहते हैं। अब मैं इसमें साबुत गरम मसाला शामिल करूंगी, जिसमें ज़ीरा, दालचीनी, इलायची, लौंग, काली साबुत मिर्चें, कड़ी पत्ता। अब मैं इसे दो मिनट के लिए इसमें पकाऊंगी। तो व्यूअर्स, इसमें साबुत गरम मसाले को मैंने थोड़ा सा पका लिया है। अब मैं इसमें सब्ज मिर्चें शामिल करूंगी, धनिया पाउडर, गरम मसाला, सुर्ख मिर्च। अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करूंगी।
नमक और टमाटर शामिल कर दूंगी। मैं इन्हें अच्छे से मिक्स करूंगी। मैं अब साथ ही इसमें मटर शामिल कर दूंगी। मटरों को हम थोड़ी देर भूनेंगे। अब मैं इसको तीन से चार मिनट के लिए ढक दूंगी ताकि टमाटर भी गल जाएं और मटर भी थोड़े भुन जाएं। हाँ व्यूअर्स, हमने तीन से चार मिनट हो चुके हैं। तो आए अब हम इन्हें देखते हैं। मटर भी अच्छे से भुने गए हैं और टमाटर भी गल गए हैं। व्यूअर्स, यहाँ मैंने दो ग्लास चावल लिए थे, तो अब मैं इसमें तकरीबन ढाई ग्लास पानी शामिल करूँगी। अब हम पानी को जोश आने का इंतज़ार करेंगे। तो व्यूअर्स, पानी को जोश आ चुका है। अब हम इसमें चावल शामिल करेंगे। तो व्यूअर्स, अब मैंने चावल इसमें शामिल कर दिए हैं। मुझे पानी थोड़ा सा कम लग रहा है तो इसमें मैं तकरीबन आधा कप पानी और शामिल कर दूंगी। हम इनको मिक्स करेंगे। आप इसमें इस तरह जब आप चावल शामिल कर लें उसके बाद आप पानी चख के नमक मिर्च देख सकते हैं कि नमक मिर्च पूरा है या नहीं। तो अब हम इनको पाँच से दस मिनट के लिए दरमियानी आंच पर पकाएंगे और ढक देंगे। आए व्यूअर्स, पाँच से दस मिनट हो चुके हैं। तो व्यूअर्स, इसमें पानी चावलों में खुश्क हो चुका है। अब हम इनको दस मिनट के लिए दम पर रख देंगे। तो व्यूअर्स, हमारा दस मिनट का दम हो चुका है। आप ये देखिए कि खिले खिले चावल हमारे मटर पुलाव तैयार हो चुका है। अब हम इसे डिश आउट करेंगे। तो ले व्यूअर्स, हमारे मज़ेदार मटर पुलाव तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे गार्निश करेंगे। तो व्यूअर्स, हमारे हमने मटर पुलाव की गार्निशिंग कर ली है। आप इसे चिकन आलू कटलेट्स के साथ या चिकन कटलेट्स के साथ भी खा सकते हैं, उनके साथ ये बहुत मज़े के लगते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आज की मेरी रेसिपी आपको पसंद आएगी और आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। तो मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहिएगा और अपनी दुआ में याद रखिएगा।